नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेब साइट www.naysubah.org naisubah.org असलाम अलेकुम नई सुभा के इंडिपेंडिन्ट लिविंग प्रोग्राम के और्डियो लेर्निंग टिटोरियल्स के साथ मैं हूं मिस दुरानी आज हम बनाना सिखेंगे कटलस कटलस बनाने के लिए हमें जिन अजज़ा की जरूरत है उनमें शामिल है आलू आधा किलो चिकन आधा पाउ प्यास दर्म्यानी साइस की दो अदद बारिक चौपुई वी हरा धनिया बारिक कटा हुआ 2 टेबल स्पून हरी मिर्चे बारिक चौपुई वी 2 टेबल स्पून ब्रेट क्रम्स आधा पाउ ओईल एक पाउ चावल काटा 2 टेबल स्पून नमक 1 टेबल स्पून पिसी काली मिर्च 1 टी स्पून पिसा गरम मसाला हाफ टी स्पून चिकन पाॉडर वाइंटी स्पून पिसा जीरा हाफ टी स्पून अंडे दो अदद तरकीब सबसे पहले आलू को छील लें फिर एक पती ली लें और उसमें आलू और चिकन दोनों डाल के बॉयल कर लें अब आप आलू और चिकन में हैरा मसाला और तमाम मसाले एड़ कर दें और फिर इन्हें हातों की मद़से अच्छी तरह मैश कर लें अब आप इसमें आधा अंड़ा फैट कर शामिल कर दें और फिर इसे अच्छे से मज़ीद मिक्स कर लें फिर आप इनकी बड़ी बड़ी चप्री चप्री टिकिया बना लें और बचे हुए आदे अंडे में एक अंडा मजीद भैट लें अब आप एक एक टिक्या को अंडे में डिप करते जाएं और साथ ही ब्रेड क्रम्स लगाते जाएं और फिर तेल गरम करके इन्हें फ्राइ कर लें 30 सेकंड्स तक टिक्या की एक साइट फ्राइ करें और फिर 30 सेकंड्स तक टिक्या की दूसरी साइट फ्राइ करें गोल्डन होने पर इन्हें प्लेट में निकाल लें और सर्फ करें ये थी हमारी आज की रेसिपी अगली रेसिपी में फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए अल्ला हाफिस ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए